नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel Emitra Solution पर और मैं हूं गणेश ओझा। दोस्तों, चिरंजीवी योजना को लेकर एक बहुत बड़ी अपडेट सामने आई है, तो उसी अपडेट के बारे में हम बात करने वाले हैं। क्या है अपडेट, इसके बारे में हम जानेंगे। दोस्तों, जिन्होंने भी चिरंजीवी योजना में साढ़े आठ सौ रुपये का प्रीमियम भुगतान करके यहाँ पर रजिस्ट्रेशन करवाया था, तो उनके लिए एक बहुत बड़ी अपडेट आई है कि निःशुल्क श्रेणी के अलावा अन्य सभी परिवार जिनकी बीमा अवधि 30 अप्रैल 2022 को समाप्त हो रही है, यानी जिन्होंने साढ़े आठ सौ रुपये का भुगतान करके और अपना जो चिरंजीवी योजना में रजिस्ट्रेशन करवाया था, तो उनकी जो पॉलिसी है वो 30 अप्रैल 2022 को समाप्त हो जाएगी। और वे 1 मई से पहले यदि रजिस्ट्रेशन दोबारा से करवाते हैं, यानी चिरंजीवी योजना में आप दोबारा से रजिस्ट्रेशन करवाते हो, तो आपको अब साढ़े आठ सौ रुपये देने की आवश्यकता नहीं है। अब आपको केवल आधा ही प्रीमियम जमा करवा करके रजिस्ट्रेशन आप करवा सकते हैं, यानी साढ़े आठ सौ रुपये का आधा हो गया चार सौ पच्चीस रुपये में। यदि आप एक मई से पहले पहले रजिस्ट्रेशन करवाते हो तो आपको साढ़े आठ सौ रुपये का भुगतान है वो नहीं करवाना पड़ेगा, यानी आपको केवल आठ सौ पच्चीस रुपये में ही आप यहाँ पर दोबारा से जो रजिस्ट्रेशन करवा सकते हो। यदि दोस्तों आप तीस अप्रैल के बाद में रजिस्ट्रेशन करवाते हो तो इसका आपको एक नुकसान भी होने वाला है। यह रजिस्ट्रेशन आप अपने ई मित्र के पास में जाकर के या स्वयं के S S O I D से भी कर सकते हैं। दोस्तों 30 अप्रैल के बाद में यदि आप रजिस्ट्रेशन करवाते हैं तो साथ में तो आपको साढ़े आठ सौ रुपये का भुगतान करना पड़ेगा, इसके साथ में ही साथ आपको तीन महीने बाद ही इसका लाभ है जो मिलेगा। यानी जो 30 अप्रैल के बाद में रजिस्ट्रेशन करवाते हैं तो उनको अगस्त माह से इसका लाभ है जो मिलने लगेगा। दोस्तों तो ये एक बहुत बड़ी अपडेट सभी के लिए है कि यदि आप तीस अप्रैल से पहले पहले रजिस्ट्रेशन करवा लेते हो तो आपको आधा प्रीमियम भुगतान करने पड़ेगा, यानी कि आप चार सौ पच्चीस रुपये का भुगतान करके और यहाँ पर दस लाख रुपए तक का जो मुख्यमंत्री चिरंजीवी स्वास्थ्य बीमा का लाभ है जो ले सकते हो। तो दोस्तों यहाँ पर कुछ है फ्री की कैटेगरी है, उन फ्री कैटेगरी को छोड़ करके आप यहाँ पर भुगतान कर सकते हो। इनमें से फ्री जो कैटेगरी है उनका कोई भी भुगतान नहीं लगेगा, यानी कि जो लघु और सीमांत किसान है, संविदा कर्मी है, खाद्य सुरक्षा में जिनका नाम जुड़ा हुआ है या सामाजिक आर्थिक जनगणना के जो पात्र परिवार हैं उनको और निराश्रित एवं असहाय परिवार हैं उनको यहाँ पर फ्री में लाभ है जो मिलेगा दस लाख का। इसके अलावा जो भी हैं अन्य जो कैटेगरी बच गई है उनको साढ़े आठ सौ रुपये का भुगतान है जो करना पड़ेगा। यदि आप तीस अप्रैल से पहले भुगतान करते हो तो आपको आधा ही प्रीमियम यहाँ पर भुगतान करने पड़ेगा और यदि आप तीस अप्रैल के बाद में रजिस्ट्रेशन करवाते हो तो आपको साढ़े आठ सौ रुपये का भुगतान करना पड़ेगा, साथ में आपको तीन महीने तक इंतजार भी करना पड़ेगा, यानी अगस्त माह से आपको इसका लाभ है जो मिलना शुरू होगा। तो दोस्तों आप सभी के लिए बहुत ही बड़ी न्यूज़ है कि आप तीस अप्रैल से पहले पहले अपना दोबारा से रजिस्ट्रेशन करवा लें तो आपको आधा ही यहाँ पर भुगतान करना पड़ेगा। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों कि आपको ये वीडियो पसंद आया हो। यदि आपको ये वीडियो पसंद आ जाता है तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना, साथ में कमेंट बॉक्स में कमेंट भी लिख देना। चैनल पर नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल के आइकन को दबा लेना ताकि आपको आने वाले हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन मिलते रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद।